हेलो स्टूडेंट्स, हम कंप्यूटर की डेफिनेशन, उसके करेक्टरिस्टिक्स एंड लिमिटेशंस पढ़ चुके हैं। आज हम करेंगे main components of computer. Computer के मेन मेन पार्ट्स जिनके जिनसे वो मिलके बना होता है वो होते हैं आपके input unit, central processing unit and output unit. पहले इसका डायग्राम देख लेते हैं हम, फिर वन बाय वन सभी को एक्सप्लेन करेंगे। ये है block diagram ऑफ कंप्यूटर। देखो इसमें क्या करना है आपने, पहले एक बॉक्स इनपुट यूनिट का बना लो, एक बॉक्स आउटपुट यूनिट का बना लो, यहाँ बड़ा बॉक्स एक सीपीयू का बना लो और नीचे यहाँ सेकेंडरी स्टोरेज यूनिट का बना लो। ठीक है, ये सिंपली ये बॉक्सेस बनाए। अब सीपीयू के तीन पार्ट होते हैं, CU control unit, ALU and memory unit. ये तीनों आपने सीपीयू में बना देने हैं। इन तीनों को बनाने के बाद अब हमने देखना है कि इनको कनेक्ट कैसे करना है। ठीक है, अब देखो अब हमने इनमें कनेक्शन शो करना है। अब कनेक्शन आपके दो टाइप के होते हैं, जो data flow signals and control signal. ठीक है, ये जो डार्क लाइन है ये आपका है डेटा सिग्नल्स, ठीक है, डेटा फ्लो करता है इन पे, और ये होते हैं आपके कंट्रोल सिग्नल्स, इनके थ्रू कंट्रोल होता है। तो देखो जो भी कंट्रोल सिग्नल्स होंगे वो कहाँ से जनरेट होंगे, सिर्फ कंट्रोल यूनिट से। जो भी आपके ये डॉटेड हैं, डॉटेड सिग्नल्स, ये कहाँ से जनरेट होंगे, सिर्फ कंट्रोल सिग्नल से, और ये हर एक दूसरे पार्ट को कंट्रोल करेंगे। जैसे कंट्रोल यूनिट से इनपुट यूनिट पे गया, कंट्रोल यूनिट से आउटपुट यूनिट पे गया, कंट्रोल यूनिट से मेमोरी यूनिट पे गया, कंट्रोल यूनिट से एएलयू पे गया एंड कंट्रोल यूनिट से सेकेंडरी स्टोरेज पे गया। ठीक है, ये कंट्रोल यूनिट ने क्या किया, सभी को कंट्रोल किया। देन हम हमने देखना है जो मेन आपका डेटा फ्लो करेगा वो कैसे करेगा। देखो इनपुट यूनिट है, इनपुट यूनिट ने डेटा मेमोरी को दिया, मेमोरी में जाके वो डेटा स्टोर हुआ, फिर वो प्रोसेसिंग के लिए एएलयू में गया, एएलयू में प्रोसेस किया डेटा को, फिर वापस से मेमोरी को दे दिया, मेमोरी से डेटा फिर आउटपुट पे डिस्प्ले होगा। ठीक है, अब देखो अगर आपने टू प्लस थ्री करना है, two plus three five output हमें स्क्रीन पे दिखेगी ना, लेकिन मीन वाइल जो प्रोसेसिंग होती है इसकी वो कैसे होती है, इनपुट यूनिट ने two plus three memory unit को दिया, फिर ये टू फेच किया इसने, प्लस फेच किया, थ्री फेच किया एएलयू ने, तो two plus three ALU ने प्रोसेस करके इसको बना दिया फाइव। फिर ये फाइव कहाँ चला गया, मेमोरी यूनिट में, फिर मेमोरी यूनिट से चला गया आउटपुट यूनिट पे। इस तरीके से ये ऐसे जाएगा। अब मेमोरी यूनिट और सेकेंडरी स्टोरेज में भी कनेक्शन होता है। ये कैसे, जैसे कि आप सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस आपके पास होते हैं, सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस जो होते हैं जैसे आपके पास पेन ड्राइव होता है या सीडी है, डीवीडी है, ये सारे आपके सेकेंडरी स्टोरेज डिवाइसेस होते हैं। अब देखो आप पेन ड्राइव से कोई डेटा कंप्यूटर से पेन ड्राइव में भी डाल सकते हो और पेन ड्राइव से कंप्यूटर में भी डाल सकते हो। सीडी अगर रीड राइटेबल है तो सीडी को आप कंप्यूटर से उसमें डेटा डाल सकते हो और सीडी से कंप्यूटर में भी डेटा डाल सकते हो। तो ये क्या है आपके, इन दोनों में भी कनेक्शन होता है कि डेटा प्राइमरी मेमोरी से सेकेंडरी मेमोरी में जा सकता है और सेकेंडरी मेमोरी से प्राइमरी मेमोरी में आ सकता है।
ठीक है, आगे अच्छे से समझ। ये कंट्रोल सिग्नल से सिर्फ डॉटेड लाइन निकलती हैं, ठीक है, और आपकी जो डेटा फ्लो लाइंस हैं वो यहाँ पे होती हैं। सिर्फ कंट्रोल सिग्नल से कोई डेटा फ्लो लाइन नहीं निकलती है। ओके, आई होप सो ये अच्छे से समझ आ गया डायग्राम। अब आप हम क्या करते हैं, सारे कंपोनेंट्स को अच्छे से एक्सप्लेन करती हूँ मैं आपके लिए। अब देखो इनपुट यूनिट क्या होता है। इनपुट यूनिट बेसिकली वो यूनिट है जो कि कंप्यूटर में इनपुट देने के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, अब देखो इनपुट जो कंप्यूटर है ना हमारा, कंप्यूटर को सिर्फ और सिर्फ बाइनरी लैंग्वेज के बारे में पता है। बाइनरी लैंग्वेज होती है ज़ीरो और वन, हमने नंबर सिस्टम में किया था ना, ज़ीरो एंड वन जो होता है ना फॉर्म, वो होती है आपकी बाइनरी लैंग्वेज। जो कंप्यूटर है वो सिर्फ बाइनरी लैंग्वेज को अंडरस्टैंड करता है। तो इनपुट यूनिट के दो काम होंगे, ठीक है, ये यूज़र और कंप्यूटर के बीच में लिंक सेट करता है, क्योंकि ये यूज़र से लेके इनपुट किसे देता है, आपका कंप्यूटर को देता है। ठीक है, और दूसरा देखो क्या होता है, input devices translate the human being information in the form of computer understandable. ठीक है, जो कंप्यूटर अंडरस्टैंड कर सके है उसमें ये चेंज करता है। जैसे आपने हाई लेवल लैंग्वेज में लिखते हैं हम, जैसे आपने सिंपल इंग्लिश में कुछ भी लिखा तो वो इंग्लिश में as it is computer understand नहीं करता उसको। कंप्यूटर किसमें फॉर्म में अंडरस्टैंड करेगा, ज़ीरो एंड वन की फॉर्म में अंडरस्टैंड करेगा, तो उसको वो कन्वर्ट करना पड़ेगा। तो उसको कैसे कन्वर्ट करेगा ये, इसके इनपुट यूनिट जो है ये ट्रांसलेटर का भी काम करता है, जो कि ह्यूमन बीइंग इंफॉर्मेशन को कंप्यूटर अंडरस्टैंडेबल फॉर्म में चेंज करके कंप्यूटर को देता है। ठीक है, इसमें दो ही स्टेट होंगी, on and off, on for one, off for zero. ठीक है, तो इनपुट डिवाइसेस कौन कौन से होते हैं, कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे कि कीबोर्ड है, माउस है। जनरली कीबोर्ड और माउस तो हर कंप्यूटर के साथ हम देखते ही हैं। लाइट पेन, स्कैनर, जॉयस्टिक, ये जो गेम्स वगैरह में यूज़ करते हैं हम, ठीक है, O C R, O M R, disk drive, ये सारे क्या हैं इसके इनपुट यूनिट के एग्जाम्पल हैं। अब देखो अगर हम इसको पॉइंट्स में डिस्क्राइब करें तो it accept the data and instruction from the user. User से डेटा और इंस्ट्रक्शन लेता है, उसे कन्वर्ट करता है ह्यूमन फॉर्म, जैसे जो ह्यूमन रीडेबल फॉर्म होती है उसको कन्वर्ट करता है कंप्यूटर एक्सेप्टेबल फॉर्म में। फिर ये क्या करता है, सप्लाई करता है कन्वर्टेड इंस्ट्रक्शंस को data to computer system for the further processing. फिर क्या करता है ये आउटसाइड वर्ल्ड के साथ, मतलब सिंपली ये लिंक करता है आउटसाइड वर्ल्ड के साथ कंप्यूटर को। सिंपली क्या किया, एक इनपुट यूनिट है, उसने कंप्यूटर को डेटा दिया, कंप्यूटर को डेटा दिया, बीच में उसने उसको ट्रांसलेट भी किया। ठीक है, फिर हम करते हैं आउटपुट यूनिट। आउटपुट यूनिट क्या होता है, बिल्कुल उसी की तरह ये भी एक लिंक है between the user and system. ठीक है, हम इनपुट देते हैं हम कंप्यूटर को, कंप्यूटर पहले फिर उसको फिर क्या करता है, इनपुट को लेने के बाद कंप्यूटर उसे क्या करता है, प्रोसेस करता है और फिर हमें देता है आउटपुट। ठीक है, तो अब ये जो प्रोसेसिंग तो बीच में सीपीयू करेगा, अब इनपुट डिवाइसेस ने ये काम कर दिया, ये काम जो प्रोसेसिंग के बाद हमें जो मिलने वाला है वो कौन करता है, हमारा आउटपुट यूनिट। तो आउटपुट यूनिट क्या होते हैं, वो यूनिट्स जो कि हमें इंफॉर्मेशन कंप्यूटर से लेके किसे देते हैं, यूज़र को। अब देखो इनपुट यूनिट करते थे ह्यूमन की जो रीडेबल फॉर्म थी उसे कंप्यूटर रीडेबल फॉर्म में चेंज करते थे। अब आउटपुट यूनिट क्या करेंगे, computer readable form to human readable form में चेंज करेंगे। ठीक है, वो जैसे high level language to low level में चेंज कर रहे थे और ये low level to high level language में चेंज करेंगे। ठीक है, अब इसके एग्जाम्पल कौन से हैं, जैसे हम स्क्रीन है हमारे पास, line printer, dot matrix printer, सभी टाइप के जो प्रिंटर होंगे वो हमारे क्या होंगे, आउटपुट डिवाइसेस होंगे। अब जैसे हम जैसे बोलते हैं स्पीकर में आवाज़ आती है, माइक में बोलते हैं तो माइक इनपुट हो गया, स्पीकर आउटपुट हो गया, इस तरीके से इनपुट एंड आउटपुट यूनिट्स के कॉम्बिनेशन होते हैं। अब देखो इसको अगर हम समराइज फॉर्म में देखें तो ये क्या करता है, हमें रिजल्ट देता है। जैसे जो कंप्यूटर ने प्रोसेस करके डेटा आउटपुट दिया वो आउटपुट हमें आउटपुट डिवाइस से शो करते हैं। ये कन्वर्ट करते हैं ज़ीरो वन फॉर्म से हाई लेवल लैंग्वेज में, जो ह्यूमन एक्सेप्टेबल फॉर्म होती है। ठीक है, फिर ये कन्वर्टेड रिजल्ट यूज़र को दे देते हैं जी, और ये कनेक्शन सेट करते हैं between the user and computer system. आगे अच्छे से समझ। अब नेक्स्ट है हमारा central processing unit, CPU. CPU को हम क्या बोलते हैं, ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर. जैसे एक हम हमारी बात करें, एक ह्यूमन बॉडी में जो सोचने का काम, जो कैलकुलेशन करने का काम सारा कौन करता है, हमारा माइंड करता है ना, ब्रेन करता है ना। तो ब्रेन, इसीलिए सीपीयू को भी इसका ब्रेन क्यों बोलते हैं, क्योंकि सारी की सारी प्रोसेसिंग, सारी की सारी कैलकुलेशन जो होती है वो आपकी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट में होती है। ओके, तो ये क्या करता है, CPU perform all types of data processing operations, store data, फिर इंटरमीडिएट रिजल्ट्स को भी स्टोर करता है, इंस्ट्रक्शन को स्टोर करता है, उसके अकॉर्डिंग ये कैलकुलेशन परफॉर्म करता है एंड then ये आउटपुट देता है। अब मैंने आपको बताया था कि सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के हमारे पास फिर तीन पार्ट होते हैं, A L U, M U and C U, arithmetic and logic unit, memory unit and control unit. देखो ए एल यू क्या होता है, A L U two subsections होते हैं इसके, arithmetic section and logic section. देखो दो टाइप की कैलकुलेशन परफॉर्म हो सकती हैं, arithmetic calculation and logical calculation. तो जो डेटा हम देते हैं कंप्यूटर को with the help of input devices, उन पे जो कैलकुलेशन परफॉर्म होती हैं वो कहाँ जाके होती हैं, ए एल यू में। ठीक है, तो पहले देखा हमने देखा था डायग्राम में कि इनपुट से कहाँ जाता है डेटा, इनपुट से पहले मेमोरी यूनिट में जाता है, मेमोरी यूनिट से फिर ए एल यू में जाता है ना प्रोसेसिंग के लिए, ए एल यू वापस फिर मेमोरी यूनिट में देता है।
तो फिर ये क्या होता है, जो ए एल यू है ये परफॉर्म करेगा जो भी कैलकुलेशन परफॉर्म करनी है, वो अर्थमेटिक ऑपरेशंस भी हो सकते हैं या फिर लॉजिक सेक्शन में लॉजिकल ऑपरेशंस भी हो सकते हैं। अर्थमेटिक ऑपरेशंस आपको पता ही है, एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, ये आपके क्या होते हैं, अर्थमेटिक ऑपरेशंस। और लॉजिकल ऑपरेशंस जैसे कि मैचिंग, मर्जिंग, ठीक है, कंपेयर करना, ठीक है, वो सारे क्या होते हैं, लॉजिकल ऑपरेशंस। तो जो भी हमने ये ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं वो अर्थमेटिक एंड लॉजिक यूनिट में परफॉर्म होंगे। तो ये क्या करता है, समरी देखें तो ये अर्थमेटिक कैलकुलेशंस करता है, लॉजिकल कैलकुलेशन करता है। उसके बाद फिर ये प्री डिफाइंड कंडीशंस जो होती हैं, branching on pre, it does branching on the prefixed conditions, यानी कि मतलब जो भी कैलकुलेशंस की इसने मेमोरी यूनिट से डेटा लेके उनको दिए हुए ऑपरेंड ऑपरेशंस की हेल्प से कैलकुलेट करके डेटा दोबारा से फिर मेमोरी में देता है। फिर है कंट्रोल यूनिट आपका। कंट्रोल यूनिट क्या होता है, सी you. Control unit सारे के सारे जो दूसरे पार्ट्स हैं आपके कंप्यूटर के उनको क्या करता है, कंट्रोल करता है। क्या करता है, कंट्रोल, क्योंकि इसमें से कंट्रोल सिग्नल्स निकलते हैं। देखो, it retrieve instructions from the main memory and determine what to be taken, then retrieve the data required to be processed from the main memory. कौन सा डेटा लेना है मेन मेमोरी से, कहाँ उसको प्रोसेस करना है, ठीक है। It causes the CPU to actually carry out the required operations and determine whether the required operations have been carried out or not. अब जैसे ALU में जो डेटा, जो भी कैलकुलेशन परफॉर्म हो रही है वो सक्सेसफुली हुई या नहीं, कोई एरर तो नहीं आ गया, या हम जैसे डिवीजन बाय ज़ीरो कर देते हैं तो उसमें कुछ एक्सेप्शंस आ जाती हैं, तो ऐसा तो नहीं हो रहा है। तो यानी कि आप सिंपली लिख सकते हो कि सारे के सारे ऑपरेशंस जो परफॉर्म होते हैं वो कौन कंट्रोल करता है, कंट्रोल यूनिट। सारे इनपुट यूनिट अच्छे से काम कर रहे हैं, आउटपुट यूनिट अच्छे से काम कर रहे हैं, सीपीयू में जो प्रोसेसिंग हो रही है वो अच्छे से हो रही है, वो कौन देखता है, कंट्रोल यूनिट। तो इसीलिए कंट्रोल सिग्नल जो इससे निकलते हैं आपके कंट्रोल यूनिट से और फिर वो सबको कंट्रोल करते हैं, ठीक है। फिर आपका आता है जी मेमोरी यूनिट। मेमोरी यूनिट देखो बेटा क्या होता है कि आपके पास दो टाइप की मेमोरी है, primary memory and secondary memory. Input storage है कंप्यूटर में, देखो मैंने आपको कहा बताया था जो मेन इसके करैक्टरिस्टिक्स होते हैं कि बहुत लार्ज अमाउंट ऑफ मेमोरी होती है कंप्यूटर में जिसमें कि वो अपना डेटा है कि जिसे स्टोर करके रख सकता है। तो जब हम उसको रिट्रीव करना चाहते हैं तो वो उसी पर्टिकुलर लोकेशन से डेटा फेच करके हमें शो करता है, ठीक है। तो इनसाइड द कंप्यूटर जो मेमोरी होती है that is a primary memory, और जो हम एक्स्ट्रा ऐड करते हैं वो होती है आपकी secondary memory. Okay, primary memory जो आपकी है, प्राइमरी मेमोरी बेसिकली जो इन इन प्राइमरी मेमोरी को बेसिकली आप रैंडम एक्सेस मेमोरी भी बोलते हैं, रैम बोलते हैं इसको, ठीक है। इसमें जो होते हैं आपके फर्दर, इसको हम फोर एरियाज में डिवाइड कर सकते हैं, input storage area, working storage area, output storage area and program storage area, ठीक है। जो आपकी प्राइमरी मेमोरी होती है ना, ये आपकी टेम्प्रेरी स्टोरेज होती है, ठीक है। क्या होती है? फर्स्ट टाइप जो आपको प्राइमरी मेमोरी बताया है मैंने, वो क्या होती है आपकी offer temporary storage and secondary memory is the permanent storage. Temporary storage and permanent storage का मतलब क्या है कि जैसे आपका कंप्यूटर चल रहा है, आपने सेव नहीं किया है डेटा, तो चलते चलते अगर आपकी जैसे लाइट चली जाती है, कंप्यूटर शट डाउन हो जाता है, तो क्या होता है कि जो कंटेंट आपके सेव नहीं है वो क्या होते हैं, डिलीट हो जाते हैं ऑटोमेटिकली, ठीक है। और परमानेंट स्टोरेज जो आपने परमानेंट स्टोरेज किया हुआ है सेकेंडरी मेमोरी में, वो आपकी परमानेंट स्टोरेज है, वो आपका डिलीट नहीं होता है, ठीक है। तो ये आपके मेन कंपोनेंट्स थे कंप्यूटर के, जिसमें कि हमने देखा input unit, output unit, central processing unit, primary memory and secondary memory, ठीक है। ये इनपुट यूनिट थे, आउटपुट यूनिट, सीपीयू के तीन part, control unit, ALU and memory unit, और ये आपकी सेकेंडरी स्टोरेज, ठीक है। ये हमने किसके लिए यूज़ करते हैं, हम ये इनपुट देने के लिए कंप्यूटर को, और ये आपका क्या चेंज करता है, ह्यूमन रीडेबल फॉर्म से कंप्यूटर रीडेबल फॉर्म में। क्योंकि क्या होता है कि हम इनपुट दे रहे हैं ना, तो हम कंप्यूटर को दे रहे हैं, तो कंप्यूटर को वो अंडरस्टैंड करना जरूरी है, तो ये कन्वर्ट करेगा ह्यूमन रीडेबल से कंप्यूटर रीडेबल। और ये जो आउटपुट डिवाइस है इसको कंप्यूटर दे रहा है इंफॉर्मेशन, तो कंप्यूटर रीडेबल फॉर्म से ह्यूमन रीडेबल फॉर्म में आउटपुट यूनिट कन्वर्ट करते हैं। और सीपीयू आपको पता ही है, सीपीयू क्या होता है, ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर, इसे हम ब्रेन ऑफ द कंप्यूटर बोलते हैं। इसमें मेन प्रोसेसिंग जो होती है वो सीपीयू में होती है। इसके फर्दर थ्री पार्ट्स हैं, control unit, ALU and memory unit. Memory unit में मैंने आपको बता ही दिया, मेमोरी यूनिट आपके पास होते हैं जो इनसाइड द सीपीयू, और ये सेकेंडरी स्टोरेज। प्राइमरी स्टोरेज और सेकेंडरी स्टोरेज, प्राइमरी स्टोरेज आपकी क्या होती है, टेम्परेरी होती है, और सेकेंडरी स्टोरेज आपकी क्या होती है, परमानेंट होती है, ठीक है। होप सो आपको अच्छे से समझ आया।